हेलो फ्रेंड्स, सर्दी की मौसम चालू हो गई है तो बहुत सारे सब्जियाँ मिलने लगती है। तो आज हम बनाएंगे मूली के पराठे। इसके साथ मैं एक चटनी की रेसिपी भी शेयर करूंगी जो मूली के पराठे के साथ खाने में बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने चार मूली ली है, इसका छिलका उतार कर मैंने अच्छी तरह से धो दिया है। अब इसे हम कद्दूकस कर लेंगे। आप चाहें तो छोटी वाली ग्रेटर से भी कद्दूकस कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर बड़ी वाली ग्रेटर ली है जिससे कि मूली की बड़ी बड़ी पीसेस आए और पराठे में उसकी एक बाइट आए। लेकिन छोटी वाली ग्रेटर से कद्दूकस करने की एक फ़ायदा है कि उससे पराठा फटने का चांस कम रहता है और मूली की पीसेस अगर बड़ी होगी तो पराठा फटने के चांस भी ज़्यादा रहता है। मैंने सारे मूली को कद्दूकस कर लिया है। अब इसमें नमक डालेंगे ताकि मूली अपना सारा पानी छोड़ दे। नमक और मूली को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट हो चुके हैं। देखिए मूली में कितना पानी अपने आप निकल आया है। तो चलिए अब इसे स्क्वीज कर लेते हैं। देखिए मूली में से कितना पानी निकल रहा है। सारे मूली को इसी तरह स्क्वीज कर लेंगे। मूली में बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए। अगर पानी होगा तो पराठा बेलने के टाइम पराठा फटने का चांस रहता है। अगर आपको ऐसे स्क्वीज करने में दिक्कत आ रही है तो एक साफ कपड़े की मदद से भी स्क्वीज कर सकते हैं। मैंने सारे मूली को स्क्वीज कर लिया है और देखिए मूली में से कितना सारा पानी निकला है। हम इस पानी को बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करेंगे। इसी पानी में ही मैंने डेढ़ कप आटा ले लिया है और ज़रा सा नमक, क्योंकि इस पानी में पहले से ही नमक है तो नमक ध्यान से डालें। अगर आपके मूली में बहुत ज़्यादा पानी निकला है तो आधा पानी को एक दूसरे बर्तन में निकाल लें और ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर आटा गूंद लें। हमारा डो अब रेडी हो चुका है तो इसके ऊपर ज़रा सा तेल डालकर फैला लेंगे और इसे ढककर 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए छोड़ देंगे। हमारा आटा जब तक सेट हो रहा है तब तक हम इसकी स्टफिंग बना लेते हैं। अगर आपके मूली में पानी रह गया है तो फिर से एक बार और स्क्वीज कर लें। अब हम इसमें डालेंगे बहुत सारा कटा हुआ धनिया के पत्ता, थोड़ा सा लहसुन और अदरक। लहसुन और अदरक को मैंने कद्दूकस कर लिया है। अब इसमें जाएगा एक छोटी चम्मच अजवाइन और स्वाद अनुसार नमक। अजवाइन मूली के पराठे की डाइजेशन में मदद करता है। अब इसमें जाएगा स्वाद अनुसार नमक, चाट मसाला एक छोटी चम्मच और लाल मिर्च पाउडर एक छोटी चम्मच। इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। मैंने स्टफिंग को दो हिस्सों में बांट लिया है। एक हिस्सा पे मैं ग्रीन चिली ऐड करूँगी और दूसरे हिस्से में ग्रीन चिली ऐड नहीं करूँगी क्योंकि मुझे बच्चों के लिए भी बनाना है। अब चलिए पराठा को बेल लेते हैं।
एक बड़ी सी लोई लेंगे और उसे सूखे आटे में ऐसे लपेट लेंगे और उसका बॉल बना लेंगे। और धीरे धीरे ऐसे अंगूठे की मदद से दबाते हुए कटोरी का आकार देंगे। साइड से ऐसे दबाएँगे और सेंटर थोड़ा मोटा रखेंगे। अब इसमें बहुत सारा स्टफिंग भरेंगे, जितना हो सके उतना भरेंगे। स्टफिंग को ऐसे बीच से दबाते हुए साइड से उठाएँगे और धीरे धीरे करके बंद कर देंगे। ऐसे गोल गोल घुमाते रहेंगे और ऊपर में जो एक्स्ट्रा आटा है उसे पिंच करके निकाल लेंगे। ऐसा करने से कहीं भी एक भी क्रीज नहीं रहती और डो चारों तरफ बराबर रहती है। अब इसे बेल लेते हैं। सूखे आटे ऐसे दोनों तरफ लपेट लेंगे और हाथ की मदद से पहले दबाएंगे। ऐसा करने से स्टफिंग चारों तरफ अच्छी तरह से फैल जाता है और पराठा फटता नहीं है। हाथ से जितना हो सके फैला लेंगे, उसके बाद इसे बेलेंगे। एकदम हल्के हाथ से बेलना है, बीच में ज़्यादा प्रेशर बिल्कुल भी ना दें। साइड से धीरे धीरे करके बेलें। पराठा थोड़ा सा मोटा ही रहेगा, ज़्यादा पतला करने की कोशिश ना करें। अब पराठा को सेक लेते हैं। मैंने तवा को पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। पराठा को पहले हाई फ्लेम पर सेकेंगे और बाद में फ्लेम को लो कर देंगे, क्योंकि पराठा थोड़ा मोटा रहता है तो इसे सेकने में भी टाइम लगता है। पराठा दोनों तरफ से थोड़ा थोड़ा सा सिक चुका है तो अब हम इसमें तेल लगा लेंगे। आप चाहे तो इसमें देसी घी भी लगा सकते हैं। दोनों तरफ से अच्छी तरह से तेल लगा लेंगे और साइड से दबाते हुए सेकेंगे ताकि पराठा चारों तरफ से अच्छी तरह कुक हो सके। देखिए पराठा में कितना अच्छा कलर आया है। हमारा पराठा दोनों तरफ से सीक कर लाल हो चुका है तो अब हम इसे एक प्लेट पर निकाल लेंगे। इसी तरह बाकी सारे पराठे भी बना लेंगे। तो चलिए अब मैं आपके साथ पराठे के लिए स्पेशल चटनी की रेसिपी शेयर करती हूँ। इसके लिए एक पैन में थोड़ा सा तेल गरम करेंगे, उस पर डालेंगे चार से पाँच टमाटर। मैंने यहाँ पर पाँच मीडियम साइज के टमाटर लिए हैं। टमाटर एक से दो मिनट कुक होने के बाद उस पर डालेंगे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च। मिर्च आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी ले सकते हैं। टमाटर को उलट पलट कर दो मिनट तक पका लेंगे। आप चाहे तो टमाटर को दो हिस्सों में काट कर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब गैस को बंद कर देंगे और टमाटर को अच्छी तरह से ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद इसे एक ग्राइंडर जार में डालेंगे और उसमें धनिया पत्ता और नमक ऐड करेंगे।
आधा कप पानी डालकर इसका एक पेस्ट बना लेंगे। अब हमारा चटनी रेडी हो चुका है तो अब हम इसे एक बर्तन पे निकाल लेंगे। अगर आपको दरदरा चटनी पसंद है तो उसी हिसाब से पीस लें। चटनी को आप पहले से ही बनाकर रख लें और गर्मा गर्म पराठे के साथ एंजॉय करें। मैंने भी चटनी पहले से ही बनाकर रखा था। तो चलिए गर्मा गर्म पराठे के साथ इसे सर्व करते हैं। हमारा पराठा कैसा बना है इसकी लेयर खोलकर देख लेते हैं। देखिए पराठे में कितना ज़्यादा स्टफिंग है और चारों तरफ इवनली स्प्रेड हुआ है। पराठा अभी भी बहुत ज़्यादा गर्म है तो छूने में दिक्कत आ रही है। वैसे तो बच्चे मूली खाना बहुत ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं। अगर इसी तरह पराठा बनाकर खिलाया जाए तो वो खुशी-खुशी खा जाएंगे। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें और अगर इसी तरह नई-नई पराठे की रेसिपी आप देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो की लास्ट तक मेरे साथ जुड़े रहने के लिए थैंक यू.